चौहत्तरवीं स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। मैं रविकांत शर्मा पूरे भारतवासियों को हमारी आज़ादी के वर्षगांठ पर एक कविता प्रस्तुत कर रहा हूँ, जिसका शीर्षक है मेरे सपनों का भारत। मेरे सपनों का भारत, जब हर घर और समाज खुशहाल होगा, जहाँ न कोई बच्चा भूख से रोएगा और न भूखा सोएगा। मेरे सपनों का भारत, जब हर किसान का जीवन खुशहाल और समृद्ध होगा, जहाँ न कोई किसान कर्ज में डूबेगा और न कोई आत्महत्या करेगा। मेरे सपनों का भारत, जब हर घर बेटियाँ जन्मेंगी और हर घर परिवार खुशियाँ मनाएगा, जहाँ न कोई बेटियाँ दहेज के लिए जलेगी और न कोई बेटी जन्म से पूर्व मारी जाएगी। मेरे सपनों का भारत, जब हर समाज में नारियों को सम्मान मिलेगी और पुरुषों संग कदम से कदम चलेगी, जहाँ न कोई नारी शोषित होगी और न कोई नारी बेआबरू होगी। मेरे सपनों का भारत, जब हर महिला दुर्गा लक्ष्मी और सरस्वती का स्वरूपा मानी जाएगी, जहाँ न कोई महिला झांसी की रानी और न कोई इंदिरा से कम होगी। मेरे सपनों का भारत, जब हर बच्चा शिक्षित होगा और युवा को रोजगार होगा, जहाँ न कोई शिक्षा से वंचित होगा और न कोई बेरोजगार होगा। मेरे सपनों का भारत, जब हर बेटा अपने बूढ़े माता पिता की सेवा करेंगे और हर बच्चों का परिवार होगा, जहाँ न कोई वृद्धाश्रम होगा और न कोई अनाथ आश्रम होगा। मेरे सपनों का भारत, जब हर धर्म में मानवता का धर्म श्रेष्ठ होगा, जहाँ न कोई हिंदू मुस्लिम और न कोई सिख ईसाई में विवाद होगा। मेरे सपनों का भारत, जब हर वर्ग और जाति एक साथ रहेंगे, जहाँ न कोई ऊँचा होगा और न कोई नीचा। मेरे सपनों का भारत, जब हर देश की सीमा का कोई आपसी विवाद नहीं होगा, जहाँ न कोई युद्ध होगा और न कोई सैनिक शहीद होंगे। मेरे सपनों का भारत, क्या मेरे सपनों का भारत साकार होगा? क्या यह सिर्फ मेरा सपना ही बनकर रह जाएगा? क्या मेरे सपनों का भारत आपके भी सपनों का भारत होगा? क्या हम सब मिलकर मेरे सपनों को भारत को हमारे सपनों का भारत बनाएंगे? मेरे सपनों का भारत। चौहत्तरवीं स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। मेरे सपनों का भारत। अगर मेरी कविता अच्छी लगी हो कमेंट में जय हिंद जरूर लिखें और शेयर भी करें। धन्यवाद।